दोस्तों, आज मेरे घर में श्राद्ध का दिन, आज है श्राद्ध की षष्ठी तिथि और आज मैं जिनका श्राद्ध कर रही हूँ वो ना ही मेरी सास है, ना ही मेरी दादी सास है, ना ही मेरी आ, मतलब ना ही मेरे ससुर हैं, कुछ कोई ऐसा नहीं है जिसका हम श्राद्ध करते हैं बहुएं। फिर भी मैं इनका श्राद्ध करती हूँ हर साल बड़े ही उत्साह के साथ और बड़े ही आ, मन से। कौन है वो, ये जानने के लिए आपको ब्लॉग में बने रहना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मॉर्निंग का टाइम है। सबसे पहले मैं नहाकर साड़ी पहनकर और आ गई हूँ अपनी तुलसी माता को जल देने। तो तुलसी माता को काफी टाइम, मतलब दो तीन दिन हो गए थे जल नहीं दिया था क्योंकि बारिश का टाइम था, तो तुलसी माता में बहुत ज्यादा पानी हम लोग नहीं डालते हैं। साथ ही मैंने एक छोटे से केले का पौधा लगा रखा है विष्णु भगवान मान के, और दोनों को मैंने साथ ही रखा हुआ है। और इसके बाद से यहाँ पर अगरबत्ती जलाने के बाद, और श्राद्ध में वैसे मैं मेन पूजा नहीं करती हूँ, सिर्फ मैं यहाँ पर जल देने आई थी क्योंकि श्राद्ध के दिन हमारे घर पे जो पूजा आरती होती है वो शाम को होती है, यानी कि जब पंडित वगैरह खाना खा लेते हैं उसके बाद। तो यहाँ पर जल देने के बाद मैं आई हूँ किचन में और अब मैं करूंगी तर्पण की तैयारी। तर्पण यानी कि जिनके नाम पे श्राद्ध होता है उनके लिए जो पानी हम चढ़ाते हैं जिसमें कि काला तिल होता है, थोड़ा सा जौ होता है, साथ ही अगर आपके पास फूल हैं व्हाइट फूल तो आप वो भी डाल सकते हैं। ये सारी चीजें मैंने मम्मी को करते हुए देखा था, मतलब मेरी मम्मी को, क्योंकि जब मैं शादी करके आई तो यहाँ पर मेरी सास भी जिंदा नहीं थी और ससुर जी थे, तो उनसे तो मैं क्या ही पूछती। तो मैंने यहाँ पर जो मेरी मम्मी किया करती थी वो सारी चीजें मैं करती हूँ। यहाँ पर मेरे हस्बैंड है मेरे साथ, और ये जो तर्पण वाला काम है घर के सामने बाहरी वाले हिस्से में मैं इस तरीके से करती हूँ। सात बार ये जल हम देते हैं जिसमें हम अपने अंगूठे से जल को गिराते हैं और हाथों में जल को रोकते नहीं है। तो ये काम मैं अपने पति के साथ करती हूँ। तो यहाँ पर हम लोग यही कर रहे हैं और सातवीं बार जितना जल है वो सारा का सारा हम एक बार में ही उड़ेल देते हैं और जो हमारी पितृ आत्मा होती है उनको प्रणाम करके उनका आशीर्वाद लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारा तर्पण का काम संपन्न होता है। अब प्लीज कोई लोग मुझे जज मत करिएगा क्योंकि जो भी मैं कर रही हूँ वो अपने बड़ों को देख कर ही कर रही हूँ। इसके बाद से मेरे हस्बैंड ने बनाई है चाय और हम दोनों चाय पियेंगे क्योंकि आज जब तक हमारे घर में पंडित खाना नहीं खा लेंगे तो हम दोनों का फास्ट रहेगा। तो हम दोनों ही ये श्राद्ध बहुत ही मन से करते हैं। कौन है ये पितृ आत्मा, कौन है ये लेडी जिनका मैं श्राद्ध करती हूँ, तो इसके लिए थोड़ा सा सस्पेंस में बना के रखती हूँ, ब्लॉग में मैं आपको बीच में बताऊंगी। चाय पीने के बाद अब मैंने फ्रिज में से दूध निकालना शुरू किया, मतलब दूध मैंने इकट्ठा करके रखा था भगोने में खीर के लिए। तो सबसे पहले मैंने दूध ले लिया है, इसको थोड़ा सा खोल कर नॉर्मल कर दूंगी और एक साइड मैंने क्या किया, थोड़े से चावल एक मुट्ठी धुल कर रख दिए हैं खीर बनाने के लिए। जब तक हमारा दूध गर्म होगा तब तक ये चावल भी भीग जाएंगे। इसके बाद से दो सब्जियों के हिसाब से मैंने निकाल लिए हैं टमाटर। टमाटर को मैं वॉश करके और अच्छे से डिब्बे में सुखा कर रखती हूँ। टमाटर का एक पेस्ट मैं तैयार कर रही हूँ आलू की सब्जी के लिए। थोड़ी सी डिफरेंट टाइप की सब्जी है, इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इधर दूध हमारा जब हल्का सा पकने लगा है, उबलने लगा है, तो मैंने इसमें भीगे हुए चावल डाल दिए हैं। फ्लेम को सिम रखा है। पूरी जो खीर है एक से डेढ़ घंटे लगती है, लेकिन मैं सिम फ्लेम पर ही बनाती हूँ। टमाटर के साथ मैंने लिया हरी मिर्च, थोड़े से करी पत्ते, जीरा, काली मिर्च और एक तेज पत्ता है जिसको मैं साथ में ही पीसूंगी। बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आता है। दो टुकड़े छोटे दालचीनी के हैं, थोड़ी सी खड़ी धनिया है। ये सारी चीजें डालकर और एक छोटी इलायची है और थोड़ी सी सौंफ डाली है। सबको पीस लेंगे। इसके बाद से प्रेशर कुकर में मैं तेल डाल रही हूँ और जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी राई, बहुत थोड़ी सी राई और हींग का तड़का, क्योंकि जीरा हमने पहले ही डाला तो मैंने जीरा वापस से तड़के में नहीं डाला। अब जो मसाला पीसा था उसको हम यहाँ पर डायरेक्ट तेल में डाल देंगे, क्योंकि आपको पता है श्राद्ध में लहसुन प्याज का खाना नहीं बनता। तो अब इसके बाद से मैंने डाला है थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी का पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं यहीं पर डाल दूंगी, क्योंकि टमाटर को इससे भूनने में आसानी होती है। इसके बाद थोड़ा सा डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। अब ये सारे मसाले जो हैं इनको अच्छे से मिलाएंगे और फ्लेम को सिम करके कम से कम सात से आठ मिनट ये मसाले भूनने के लिए मैं छोड़ दूंगी। यहाँ पर प्रेशर कुकर में मैंने एक प्लेट रख दी है जिससे हमारे मसाले अच्छे से भून जाएंगे। तो इस मसाले को धीमी आंच पर ही भूनें। इतनी देर में मैंने तोरई निकालकर छीलना शुरू कर दिया है। हमारे यहाँ राजस्थान में श्राद्धों में तोरई की सब्जी जरूर बनती है, चाहे आपको एक ही तोरई मिल जाए आप उसको सब्जी के साथ बना लीजिए, किसी भी सब्जी में डाल दीजिए, लेकिन मैं यहाँ पर तोरई की सब्जी अलग बना रही थी। मसाले भून गए हैं। अब इस मसाले में मैं डाल दूंगी कटे हुए आलू, जिनको मैंने पहले ही काट कर अच्छे से वॉश करके छन्ने में डालकर रखा था। तो यहाँ पर मैं कच्चे आलू की सब्जी बना रही हूँ, इस बार मैं बॉयल आलू की सब्जी नहीं बना रही हूँ। तो घर में तीन तीन श्राद्ध होते हैं पूरे इससे पंद्रह दिन में, तो उबले आलू की सब्जी मैं बाद में बना लूंगी। इधर मैं छोंक रही हूँ तुरई की सब्जी। तेल में मैंने डाल दिया है जीरे का तड़का। जीरे के बाद है तुरई, टमाटर, अदरक और हरी मिर्च, सबको मैंने एक साथ ही चॉप कर लिया था। और उसके बाद से यहाँ पर जीरे के साथ मैंने डाला है हल्दी का पाउडर, नमक, बहुत थोड़ा सा लाल मिर्च। बहुत ही सिंपल सी सब्जी बनाऊंगी तुरई की, क्योंकि शुभ करने के लिए हम बनाते हैं, जिनको पंडित को देना या फिर भोग लगाना जरूरी होता है। सबको मिलाकर ढक देंगे, सब्जी तैयार हो जाएगी। इधर हमने आलू की सब्जी में ग्रेवी डाल दी है, यानी कि पानी डाल दिया है। और अब इसके बाद से मैं डाल रही हूँ फ्रेश हरी मेथी की पत्तियां। अगर आपके पास कसूरी मेथी नहीं है तो आप हरी मेथी की पत्तियां डालकर सब्जी को बनाइए। आप देखिए कि सब्जी कितनी ज्यादा स्वाद बनती है। इसके बाद से ढक्कन लगाकर सब्जी को दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे। इधर हमारी तुरई की सब्जी बनकर तैयार है। देखिए मैंने सब्जी को ऐसे बनाया है बिल्कुल ही सिंपल तरीके से। और इसके बाद से हमारी आलू की सब्जी बनकर तैयार है, जिसमें मैंने डाला है हरी धनिया की पत्तियां। और सब्जी आप देख रहे हैं कितनी ज्यादा टेम्पटिंग दिख रही है और पूड़ी से तो बहुत अच्छी लगती है। इधर मैं कर रही हूँ रायते की तैयारी। तो दही है जिसको निकाल कर रखा है, फ्रेश दही जमाई थी, दही को फेंटा है, थोड़ा सा डाला है रायते का मसाला जो कि होममेड ही होता है, मैं बना कर रखती हूँ। थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट, सारी चीजों को मिला लेंगे। और उसके बाद से हरी धनिया की पत्तियां हैं तो उनको भी डाल लीजिए, मिलाकर रख दिया है। इसके बाद से मैंने खीरे को ग्रेट कर लिया है। तो दो छोटे छोटे खीरे थे जिनको मैंने वॉश करके छिलके समेत ही ग्रेट किया है, छिलका मैं नहीं हटाती हूँ खीरे का। और उसके बाद से दही के मिक्सचर में सारे खीरे को मिला लीजिए, तो हमारा बहुत ही टेस्टी सा खीरे का रायता बनकर तैयार है। राजस्थान में कहते हैं कि श्राद्धों में बेसन की चीज नहीं खानी चाहिए, इसलिए मैं बूंदी का रायता नहीं बनाती हूँ। अब इधर हमारी खीर है जिसमें मैंने चीनी, ड्राई फ्रूट्स, छोटी इलायची वगैरह सब कुछ डाल दिया है। धीमी धीमी आंच पर पक रही है। खीर बनने में मैं खूब टाइम लगाती हूँ, जब तक मेरा सारा खाना बनता है तब तक खीर बनती है। और इधर मैंने जिनका श्राद्ध है उनकी फोटो किचन में लगा ली है, अच्छे से सफाई करके पाटे पे इनको मतलब आसन दे दिया है। और इसके बाद से हल्दी, कुमकुम और चावल का टीका, फूल चढ़ाते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं।
तो इनको हम विरासते हैं। किचन में हमारे यहाँ यही होता है कि किचन में हम इनको उस दिन भोग लगाते हैं। तो यहाँ पर ये सब करने के बाद अब मैं करने लगी हूँ पूड़ियों की तैयारी। पूड़ी का आटा लगा लिया था। पूड़ी का आटा आप देख रहे हैं थोड़ा सॉफ्ट लग रहा होगा। मैं एक्चुअली सॉफ्ट ही आटा लगाती हूँ, मुझे सॉफ्ट आटे की पूड़ियाँ बहुत अच्छी लगती हैं, क्योंकि ऐसी पूड़ियाँ आप देखेंगे तो पूरे दिन सॉफ्ट बनी होती हैं। अगर पूड़ी बचे भी आप नेक्स्ट डे भी खा रहे हैं तो ये पूड़ी सॉफ्ट बनी रहेगी। इसलिए मैं हमेशा हल्का सा, रोटी के जितना तो नहीं, लेकिन हाँ सेमी सॉफ्ट डो लगाती हूँ। पूड़ी बेलने में आसानी भी होती है। तो फटाफट से पूड़ियाँ तल के रख लूंगी। तो पहले मैंने आ, मतलब सोचा कि सारी पूड़ियाँ तल कर रख लूँ। यहाँ पर मैंने खाने की थाली लगा दी है। जो Jalebi आपको दिख रही है, Jalebi मैंने मार्केट से मंगाई थी, बाकी सारी चीजें मैंने बनाई है। तो पूड़ियाँ गरम गरम तल के मैं भोग लगाऊंगी। एक्चुअली आज हुआ ये कि पंडिताइन जी नहीं आ पा रही थी, तो उन्होंने बोला था कि खाना तो आप भेज देना और बाद में मैं आ जाऊंगी। तो कुछ रीजन पड़ जाता है जब कभी वो नहीं आ पाती और कभी वो आ भी जाती है। तो यहाँ पर जो खाने की थाली है मैं यहाँ पर रख रही हूँ सामने। ये कौन है चलिए बता देती हूँ। ये मेरे बुआ सास हैं जिनकी शादी नहीं हुई थी और इन्होंने मेरे पति को अपने बेटे की तरह पाला था, मतलब एक तरह से उनको गोद लिया था। और ये बुआ सास जो, चूंकि इनकी कोई अपना परिवार नहीं था, इनकी शादी नहीं हुई थी, तो ये हमारे ही परिवार में रहती थी। तो इसलिए जैसे इन्होंने मेरे पति को अपना बेटा माना था, तो मैं इस मुताबिक इनकी बहू हुई। तो मेरी शादी के दो तीन महीने बाद ही ये खत्म हो गई थी, इसलिए इनका श्राद्ध शादी के जस्ट पहले साल से ही मैं करने लगी थी। और मुझे बहुत अच्छा लगता है, जैसे मैं अपने सास ससुर का श्राद्ध करती हूँ वैसे मैं इनका करती हूँ, यानी कि अपने पति की बुआ का। तो इस तरीके से हमारे घर में श्राद्ध होता है। मैं अपना सारा काम कर रही हूँ, गाय कुत्ते कौवे के लिए खाना निकालना वो सब कुछ मैंने कर दिया है। ये खाना जाएगा पंडिताइन जी के यहाँ। ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा।